तो ये देखिए कितना मज़े का, कितना ज़बरदस्त बना है। मैं और ज़्यादा खाऊंगी। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आमना और आप देख रहे हैं kitchen with Amna YouTube channel. तो आज की वीडियो स्पॉन्सर की गई है हायर की तरफ से। तो आज हमारे किचन में बन रहा है रमज़ान स्पेशल में इफ्तारी में हायर प्रेजेंट्स चिकन पॉप्सिकल्स। बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही मज़े के। आप इसे पहले से बना के रख सकते हैं, मतलब रमज़ान आने वाले हैं, पहले से आप तैयारी करके रख लें और जब इफ्तारी का टाइम हो इसको निकालें और फ्राई कर लें। बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही सिंपल रेसिपी है और आपके घर वालों को बहुत पसंद आएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बोनलेस चिकन लिया है मैंने आधा किलो, 2 ब्रेड के स्लाइस लेंगे और ये हमने आइसक्रीम स्टिक्स जो होती हैं ना, जो मिलती हैं बाज़ार से वुडन वाली। अदरक लहसुन का पेस्ट लेंगे 1 टेबल स्पून, सोया सॉस लेंगे 1 टेबल स्पून, चिली सॉस लेंगे 1 टेबल स्पून और ज़ीरा पाउडर लेंगे हाफ टी स्पून, काली मिर्च का पाउडर लेंगे हाफ टी स्पून, लाल मिर्च का पाउडर लेंगे हाफ टी स्पून, पेपरिका पाउडर लेंगे 1 टीस्पून, नमक लेंगे हस्बे ज़ायका। मैंने यहाँ पे 1 टीस्पून लिया है क्योंकि सोया सॉस में भी नमक होता है, इसलिए नमक आप अपने टेस्ट के मुताबिक ज़्यादा कम कर सकते हैं। तो चलें अब हमने क्या करना है, एक चॉपर लेना है। सबसे पहले हम ब्रेड के स्लाइस को तोड़ के इसका चूड़ा चूड़ा कर लेंगे चॉपर में डाल के। तो ब्रेड का ब्रेड क्रम्स बन चुके हैं। तो अब मैं इसमें डालूंगी चिकन और इसमें डालूंगी अदरक लहसुन का पेस्ट और इसमें डालेंगे सोया सॉस, चिली सॉस, नमक, लाल मिर्च का पाउडर, पेपरिका पाउडर, काली मिर्च का पाउडर, ज़ीरा पाउडर। अब ये सारी चीज़ें डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए कीमा हमारा अच्छे से चॉप हो चुका है। अब इसको हम निकाल लेंगे, इसको हम बाउल में निकाल लेंगे। तो अब हम इसमें डालेंगे ऑयल। तकरीबन 2 टेबल स्पून मैंने इसमें ऑयल डाला है। ऑयल डाल के हम हाथ से अच्छे से मिक्स करेंगे कि ये हमारे हाथों में चिपके ना, इसलिए मैं ऑयल डाल रही हूँ। चलें, ऑयल हमने डाल दिया। ये जो हमने कीमा बनाया है ना, ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए और ना ज़्यादा सख्त होना चाहिए, ठीक है। ये इस तरह का होना चाहिए। अब मैं क्या करूँगी, ये स्टिक्स लूँगी वुडन वाली। आप चाहें आप इसको एक प्लेट में सारा सेट करके उसके पीसेस भी कर सकते हैं, या आप चाहें आप हाथ से भी बना सकते हैं। मैं हाथ से बना के दिखाती हूँ आपको। इस तरह सा एक गोल सा आप बना लें, जैसे हम कोफ्ते बनाते हैं। बना लिया। अब हमने इसके अंदर डालना है इस तरह करके, इस तरह से आपने इसको शेप देनी है।
तो इसको हम प्लेट में रखते जाएंगे। इस तरह की आपने शेप दे के इसको बना के प्लेट में रखते जाना है। और इसी तरह मैं सारी बना लूँगी, सेम उसी तरह। अगर हाथ पे चिपके तो आप थोड़ा सा ऑयल लगा दें या पानी लगा लें। इस तरह दे के इसको हमने अंदर डालना है। चलें, और अब इसको हमने शेप देनी है। जैसे हम आइसक्रीम बनाते हैं ना, सेम वैसे ही शक्ल देनी है। आइसक्रीम जैसे खाने वाली होती है ना, ये देखें इस तरह, क्योंकि ऐसी चीज़ें देख के बच्चे भी बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं। इसी तरह मैं सारे बना लूँगी। तो ये देखिए सारे पॉप्सिकल रेडी हैं। अब इसके ऊपर हमने कोटिंग करनी है। तो कोटिंग करने के लिए हमें जो चीज़ें चाहिए, कोटिंग तैयार करने के लिए मैंने 2 अदद अंडे लिए हैं और हस्बे ज़रूरत मैंने ब्रेड क्रम्स लिए हैं। अब अंडों को हम अच्छे से फेंट लेंगे। अंडों को अच्छे से फेंट लिया। अब एक पकड़ेंगे, इसको अंडे का कोट करेंगे और ब्रेड क्रम्स में रोल कर लेंगे। और इस तरह हम रखते जाएंगे इसी प्लेट में, और इसी तरह मैं सारे करती जाऊंगी और रखती जाऊंगी। पहले अंडे में रोल करेंगे, उसके बाद ब्रेड क्रम्स। ब्रेड क्रम्स ज़रा मोटे मोटे हैं तो आप चाहें आप ये वाले भी ले सकते हैं और इसको बारीक भी कर सकते हैं। और घर में भी बना सकते हैं। घर में ब्रेड ले लें, उसका चूरा चूरा कर लें और ब्रेड क्रम्स बन जाएंगे आपके। तो सारी कोटिंग हमने कर ली है। अब इनको हम फ्राई कर लेंगे। फ्लेम ऑन करेंगे। हायर की होब में है ऑटो इग्निशन, जिससे ना तो मुझे माचिस की ज़रूरत पड़ती है और ना ही लाइटर की, और मेरा टाइम भी नहीं वेस्ट होता और फ्लेम खुद ही ऑन हो जाती है। तो अब हमने एक पैन ले लिया, इसमें मैंने ऑयल डाल दिया है पहले से। तो मैंने इसमें ऑयल डाल दिया। ऑयल को हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। ज़्यादा गर्म हमने ऑयल को नहीं करना, बस मीडियम गर्म हमने ऑयल को करना है। अगर हम ज़्यादा गर्म करेंगे ना तो अंदर से कच्चा रह जाएगा, ऊपर से बहुत ज़्यादा कलर आ जाएगा। तो इसलिए मैंने फ्लेम को मीडियम कर दिया। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें हम डालते जाएंगे और फ्राई करते जाएंगे। जितने आएंगे उतने हम इसे फ्राई कर लेंगे। मेरे ख्याल से 3 बेस्ट हैं, आराम से ये फ्राई होंगे। और अब इनकी साइड भी हम चेंज करेंगे, देखेंगे फ्राई हो चुके हैं नहीं, थोड़ा सा हम इन्हें और कलर देंगे। चेक कर लिया करें ना बीच में कि ज़्यादा ब्राउन तो नहीं हो गए। तो ये देखिए अब साइड चेंज कर लेंगे। ये देखिए सेंटर वाले का कलर थोड़ा सा आ गया है, इसका भी आ गया है।
ज़बरदस्त सा कलर आया और इसका भी आ गया। चलें, तो तैयार है हमारे बहुत ही मज़े के, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी रमज़ान स्पेशल में इफ्तारी के लिए हायर प्रेजेंट्स चिकन पॉप्सिकल्स। तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें, इतने ज़बरदस्त बने हैं, देखने में भी जितने ज़बरदस्त लग रहे हैं, खाने में उतने ही टेस्टी हैं। तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और इस वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो के नीचे बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो अब मैं आपको टेस्ट करके बताती हूँ कि कैसे बनी है। तो ये देखिए कितना मज़े का, कितना ज़बरदस्त बना है। और आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और इस वीडियो के नीचे कमेंट्स करके बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। मैं और ज़्यादा खाऊंगी। तो अगर आपको ये हाई प्रेजेंट चिकन पॉप्सिकल्स की रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक करें, इसे शेयर करें और अगर आप ये रेसिपी ट्राई करके इसकी पिक्चर मेरे साथ शेयर करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पे आप कर सकते हैं। तो ये रहा मेरा इंस्टाग्राम और इस बटन पे क्लिक करके kitchen with Amna channel को सब्सक्राइब करें और इस बटन पे क्लिक करके लाइफ विद आमना चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ वाले बेल आइकन के बटन को प्रेस करना मत भूलिएगा, क्योंकि इससे आने वाली मेरी हर रेसिपी और हर वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचेगी। अल्लाह हाफिज़।